Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम सिंपल स्लीव्स की कटिंग करने वाले हैं और यह वीडियो स्पेशल बिगनर्स के लिए है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये हमने स्लीव्स के लिए कपड़ा निकाल लिया है और ये हमारा कपड़ा फोर फोल्ड है। ये देखिए, और कपड़े की हमने जो सीधी साइड होती है उसको हमने अंदर की साइड रखा है और उल्टी साइड बाहर की साइड रखा है। ये देखिए, हमारी स्लीव्स की लंबाई है बीस इंच, तो हम कपड़े को नाप लेते हैं। इसके लिए हमने बीस इंच हमें स्लीव्स की लेंथ रखनी है और दो इंच हमने एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि आधा इंच हमारा जो हम बाजू के को शोल्डर में अटैच करेंगे उसमें जाएगा और डेढ़ इंच हमारा फोल्डिंग में जाएगा। तो ये हम आधे इंच पर मार्क लगा लिया है। अब जो हमारी स्लीव्स की लंबाई है बीस इंच, वहाँ पर मार्क लगा लेते हैं। ये देखिए, अब हमने क्या करना है, जो हमारी स्लीव्स की खुली साइड है उस साइड हमने साढ़े तीन इंच पर एक मार्क लगाना है। आप चाहो तो तीन इंच पर भी लगा सकते हैं और इस मार्क को हम ऐसे सीधा कर लेंगे इस तरीके से। अब जो हमने ये मार्क लगाया है यहीं से हमारे आर्म होल की गोलाई डलेगी। अब जो हमने स्लीव्स की मोहरी पर जितनी हमने बाजू को खुला रखना है वो मार्क लगाएँगे, वो हमने छः इंच पर लगाया है। यहाँ पे हमने आर्म होल के लिए दस इंच पर मार्क लगाया है क्योंकि हमारा तैयार दस इंच आर्म होल है। जो हमने मार्क लगाए हैं दोनों को ऐसे मिला लेंगे। यहाँ पे हमारी स्लीव्स की सिलाई लगेगी। ये हम एक सवा इंच मार्जिन के लिए मार्क लगा लेंगे। यहाँ से हमने स्लीव्स की कटिंग करनी है। अब हम बाजू को सेफ दे देते हैं। ये देखिए, ये ऐसे इस तरीके से। ये देखिए, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। और जो बाजू में फ्रंट पार्ट में जो छटाई होती है बाजू की, वो हम कटिंग करने के बाद करेंगे। देखिए, इस साइड से भी कटिंग कर लेते हैं। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। ये देखिए हमारी कटिंग हो चुकी है। अब हमने जो हमारे बाजू चार फोल्ड है तो उसके दो पार्ट हमने ऊपर वाले उठाने हैं और उन पर ऐसे आधे इंच की गुलाई डाल देनी है और इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए हमने दो पार्ट उठाए हैं। ये देखिए, ये ऐसे इस तरीके से हमारी बाजू की कटिंग हो चुकी है। Thank you for watching.